दोस्तों, मैं समस्ता हों कि मेरे लिए ये खुसी की घरी तो नहीं है इसलिए जब बहुत सारे लोगों ने कहा कि कॉंग्रेचुलेशन आपने किताब लिखी है तो हमने कहा कि किताब जिस उद्देश से लिखी गई है, वो शायद अभी पूरा नहीं हुआ है इसलिए हम आपके कॉंग्रेचुलेशन के रिक्विस्ट को पेंडिंग में रखते हैं जब वो पूरा हो जाएगा तो एक्सेप्ट कर लेंगे जबात में इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे वेक्तिगत जीवन में भी और मेरे प्रोफेस्नल लाइफ में भी क्राइसिस खत्म लेने का नाम ही नहीं ले रहा है अभी हमारे जेनियू पे हमला कम नहीं हुआ है और बढ़ा दिया गया है आप सब लोग इस बात से परिचित होंगे आपको मालूम होगा कि हमारे बीच का एक छात्र बहुत ही रश्मे रश्मे तरीके से गायब कर दिया गया है और वो हमारे बीच नहीं है और जो दंस मैंने बच्पन से अपनी जिंदगी में छेला बगता है कि पता नहीं इसका आंत कब होगा इन्ही दिनों मेरे पिता जी का देहान थो गया है मैं चाह रहा था कि ये कारिकरम पस्पॉन कर दिया जाए लेकिन कहते हैं कि हर चीज की अपनी एक जरूरत होती है और जब मैं यहां आने के बारे में सोच रहा था तो मेरी मुलाकात मेरे स्कूल के टीचर से हुई और उन्होंने कहा कि बेटा जिन्दगी में हर चीज एक साथ बराबर चलते रहता है किसी को भी रोक देना दूसरे के साथ न्याय नहीं है राधर देन कि उसके साथ ही अन्याय है यह किताब लिखी गई है और इसको आज पबलिश होना है तो यह आज के डेट में ही पबलिश होना चाहिए गाउं की भासा में वो समझा रहे थे लेकिन जब वो बोल रहे थे उस बक्त ही मुझे ब्रिक्त की याद आ रही थी कि क्या अधेरे समय में भी गीत गाये जाएंगे हाँ अधेरे समय के ही गीत गाये जाएंगे क्या इस कठिन दौर में भी किताब लिखे जाएंगे हाँ इस बक्त के बारे में ही लिखे जाएंगे और आज तो और भी एक special दिन है आज सब लोग जानते हैं कि आज के दिन रूसी कलेंडर के हिसाब से अक्टूबर के महीने में और हमारे कलेंडर के हिसाब से नवंबर के महीने में रूसी क्रांथी हुई थी उसकी सतापदी वर्ष की शुरुवात हो रही है मैं नहीं जानता कि ये दिन आने वाला कौन सा मुस्तक्बिल लिखेगा क्या इतिहास होगा लेकिन ये दिन महतपुर्ण है और हम सबकी एक कलेक्टिव रिस्पॉंस लेटी है कि हम इसको महतपुर्ण बनाएं जैसा कि चिक्की जी ने कहा कि या किताब मेरी किताब नहीं है कलेक्टिव एफ़र्ट से लिखी गई है और एक व्यक्ति के माध्यम से पूरे समाज का सच सामने रखने की कोशिश की गई है और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि किताब लिखने की जो प्रकिरिया शुरू हुई उसमें जेल का एक बहुत बड़ा रोल है और इस बात के बारे में मैंने किताब में नहीं लिखा है लेकिन आप से शेयर करना चाहता हूँ जिस दिन मुझे बेल मिला उस दिन हमने दिवाल पे एक बात लिखी है वो सेल में आज भी लिखा हुआ होगा हमने लिखा Welcome to largest democracy of the world और लिखे लेनिन का कोट लिख दिया democracy is indispensable to socialism और मुझे लगता है कि इस देश में democracy को strong करने का सवाल सबसे important सवाल है अगर आप socialism चाहते हैं अगर आप justice और equality चाहते हैं तो और यह जो पूरी की पूरी कहानी है यह कहानी एक व्यक्ति की नहीं है क्योंकि जब मैं जेल में था तो बाहर क्या हो रहा था मैं उम्मीद करता हूँ कि आप में सशारे लोग उस आंदोलन को जिस सिद्दत और गंभीरता से लर रहे थे उस आंदोलन का मैं पाट नहीं था जब मैं बाहर निकल कर आया तो मुझे महसूस हुआ कि नफरत के अलाबे कितने ऐसे लोग है जो बेपनाव मुहबब करते हैं मुझ से तो ये जो कहानी है इस कहानी में उस मुहबबब को सामिर करने की कोशिश की गई है और जब मैं बाहर निकल करके आया था तो कुछ पत्रकारों ने पूछा कि आपने कोई jail diary लिखी है क्या हमने कहा कि देखिए मैं एक अधना सा आदमी हूँ ordinary विक्ति हूँ jail diary तो बरे-बरे लोग लिखते हैं जो सौक से politics करते हैं और सौक से jail जाते हैं मैं मजबूरी में politics करता हूँ और मजबूरी में jail गया हूँ इसलिए मैंने कोई jail diary नहीं लिखी है हाँ jail में diary में कुछ लिखा है तो उन्हों ने कहा कि क्या आप इसको share करना चाहते हैं हमने कहा कि एगर यह समाज के लिए जरूरी होगा तो share करेंगे व्यक्तिगत सौक को समाज बे नहीं थोगना चाहते हैं फिर इस बात की चर्चा शुरू हो गई कुछ publisher आये तो हमारे दोस्त जो है वो मिलकर के बोले कि इसको लिखना चाहिए हमने कहा कि इत्ती होता होता है कि जिल कंषा है उनके लिए जाना बहुत महत् comprend होता है तो मैं समस्ता हूँ कि मैं तो जेल में अच्छा दिन ही बिता कर के आया हूँ समाज न अच्छा दिन हो न हो तो इसमें किसको इंट्रेस्ट होगा कुछ दिन पहले मेरे घर में टॉयलेट बना है मेरी मा जो है लोटा ले करके खेत में जाती थी तो वहाँ तो कम से कम जो है Western style का Latin बना हुआ था मैं क्या लिखूँ इसके बारे में मैंने कहा मेरे लिए तो जेल जाने से ज़्यादा महतपुर्ण है जेल जाने का कारण मुझे जेल क्यों गेजा लिए तो फिर इस discussion के बाद हम इस conclusion पे पहुँचे कि तिहार से ज़्यादा महतपुर्ण है बिहार के बारे में लिखना और टाइटल कुछ यूँ बना बिहार से तिहार कि अगर मैं बिहार के एक छोटे से परिवार में पैदा ना होता जो गरीब जरूर था लेकिन मानसिक रूप से गरीब नहीं था परिवार के एक-एक सदस के पास अपनी राजनितिक सोच थी पलिटिकल कंशिसनेस था और सबको अपनी आजादी थी नाना जी कॉंग्रेशी टोपी लगा के खुश थे पिता जी को लगता था कि करांती बंदूख से ही आएगी और बाकी पूरा परिवार को लगता था कि नहीं डेमोक्रेटिक मीन्स से पार्लियमेंटरी पाथ से चुनाओ के द्वारा करांती आएगी ये जो पूरा का पूरा पूरा पॉलेटिकल डिस्कोर्स था मेरे घर का उसका आसर था मेरे उबर और जिस तरीके से मैं स्कूल गया, कॉलेज गया, इप्ता में सामिल हुआ एईएसिफ का हिस्सा बना, पॉलेटिक्स का पी नहीं जानता था एईएसिफ में सामिल होने का दो कारण था वो कैसा संगठन था, जिसकी अध्यक्षता नहरू और जिन्ना दोनों मिल करके कर रहे थे जिसके लिए सुबकामना संदेश गांधी और टैगोर लिख रहे थे अटल विहारी वाजपेई से ले करके, आएके गुजराल से ले करके ये भी बर्धन तक उसके सदस थे, ये विराशक मुझे आकरशित करती थे और सिनेमा की बात करें, तो साहिर लुध्यान भी, कैफी आजमी, ये तमाम लोग उसके पार्ट थे विज्ञान की बात करें, तो सीवी रमन उसके मेंबर थे मुझे लगा इस लेगेशी को अपहूल करना चाहिए उस वक्त ये समझ नहीं थी, उस वक्त तो बहुत ही साधारन कारण से आएसप का मेंबर बन गया, कि लड़के लड़कियों को छेड़ते थे वाशुरू में पानी नहीं आता था, एक भी पंखे की पत्ती सीधी नहीं थी और 21 वी सदी में लोग हाथी पे चंकर करके कौले जाते थे ये जो सवाल था, इन सवालों को लेकर के ही एएसप संघर्स करता था कोई करांती और समाजबार लाने के लिए संघर्स नहीं कर रहा था ये आकरशित किया, लोग कहते हैं कि राजनीत करते हैं राजनीत करते हैं कि वाशुरू में पानी आना चाहिए राजनीत करते हैं कि सबको सिख्षा मिलनी चाहिए राजनीत करते हैं कि एक लड़की को लड़की होने के चलते कॉलेज में इव टीजिंग का या फिर सेक्शल हरास्मेंट का शिकार नहीं होना परेगा राजनीत करते हैं कि कास्ट के आधार पर किसी के साथ डिस्क्रिमनेशन नहीं होगा राजनीती करते हैं कि क्लास और लेंविज के अधा पर किसी के साथ वाइसनेस नहीं होगा इसलिए राजनीत का हिस्सा बन गए और राजनीत जब करने लगे तो सोच पर अशर परनी लगी पर एक समय पर जाकर के लगा कि DM हो या फार्मर हो जरूरी दोनों है समाज के लिए जैसे गारी के लिए हार्न और रेस्ट्रेणिंग दोनों जरूरी है जैसे गारी में हम तैया नहीं कर पाते हैं कि कौन ज़्यादा जरूरी है और कौन कम जरूरी है उसी तरीके से समाज में आप तैया नहीं कर सकते हैं कि डाक्टर ज्यादा महतपुर्ण है कि स्वीपर ज्यादा महतपुर्ण है मैं समस्ता हूँ कि हस्पताल के लिए और लोगों के अच्छे स्वास्त के लिए दोनों की जरूरत है ये जब सोच आई फिर लगा कि DM बनने से अच्छा है कि मास्टर बन जाए और मास्टर बनने के लिए सबसे अच्छी जगा JNU है JNU पहुँच गया और वहाँ पर वही लेकेसी टेमोक्रेटिक, लिफ्ट, लिबरल, रेशनल, लॉजिकल पॉलिटिक्स के चलते हैं आइसे अब का हिसा बना और इस फर्ग को समझ पाया राम राम और जैसरी राम का जैसरी राम जो पॉलिटिकल नारा लगाते हैं उनके नजर में लिबरल लोग ज़्यादा चुपते हैं लिफ्ट लोग ज़्यादा चुपते हैं प्रोक्रसिब लोग ज़्यादा चुपते हैं तो उन्हेंनों उठा करके जेल पहुँचा दिया, जेल से निकल करके आया, तो एक बड़ी सी जिम्मेदारी कंदे पर डाल दी गई, और ये किताब उसी जिम्मेवारी का एक कदम है, उसका एक हिस्सा है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है, पता नहीं इस जिम्मेवारी को कितना आगे लेकर जा पाएंगे, लेकिन ये उम्मीद है कि नफरत की तुलना में महबद भी बेपनाह मिली है, अगर ये सहयोग और महबद मिलती रहे, तो ये रास्ता लंबा नहीं है, रूसी क्रांथी के स्वासाल पूरे होने वाले हैं, हिंदुस्तान की क्रांथी का भी दिहाद जरूर लिखा जाएगा, आपसे सहयोग के पूछा है, बहुत है स्पुरस्ता है।